हाय, मैं saurbh r shinde. आज हम देख रहे हैं income from house property, direct tax में से इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी हमारा टॉपिक चल रहा है। उसमें से आप ये आप देख रहे हैं 8.13 वाला ये आप सम देख रहे हैं, ठीक है। देखिए, अ, पिछले वाले वीडियो में हमने ऑलरेडी इस टाइप का एक सम देखा था, देखो ये वाला देखा था हमने, राइट, 12 नंबर वाला। इसमें क्या था कि, अ, एक्चुअली मिस्टर रमेश के टू हाउसेस थे उसके पास, एक, अ, वाशी में था और एक परेल में था। एक में वो खुद रहता था, वो सेल्फ ऑक्यूपाइड था, और दूसरा उसने लेट आउट किया था। ये सीधा सीधा यहाँ पे मेंशन किया हो, किया गया था। लेकिन इस प्रॉब्लम में जो आज हम लेने वाले हैं उसमें भी उसके दो हाउसेज है, मतलब जो मिस्टर शेखर है उसके पास भी दो हाउसेज है, एक शांति भवन और एक गणेश भवन। लेकिन इस दोनों भी ये सेल्फ ऑक्यूपाइड है, मतलब वो दोनों घर में भी क्या करता है, वो रहता है। ओके, तो यहाँ पे अभी बात आती है दोनों भी सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो कैसे करें। तो देखिए गवर्नमेंट क्या बोलता है, आपके पास अगर एक से ज़्यादा हाउसेस हो, मतलब अगर आपके पास दो हाउस हो या दो घर हो या उससे ज़्यादा हो, तो आप मैक्सिमम वन एक हाउस में रहोगे, राइट। तो एक ही आप हाउस आप सेल्फ ऑक्यूपाइड कह सकते हो। हाँ, उससे जो अगला बार दूसरा हाउस होगा उसे आपको लेट आउट ही बताना पड़ेगा, भले ही आपने लेट आउट किया हो या ना किया हो, किसी पे उस घर में किसी को भाड़े पे दिया वो घर वन या ना दिया हो, फिर भी वो लेट आउट कहलाएगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पे शेखर के पास दो ऑप्शन है, मतलब शांति भवन और एक गणेश भवन, उसके पास दो घर है, उसमें से दोनों में भी वो रहता है। मान लो कुछ महीने वो शांति भवन में रहता है, कुछ महीने वो गणेश भवन में रहता है, राइट। लेकिन दोनों भी उसके रेसिडेंशियल हाउसेस हैं, ओके, मतलब वो खुद रहता है। तो इस वक्त वो क्या करेगा, वो क्या कर सकता है अपना टैक्स बचाने के लिए? तो ऑब्वियसली बात है जिसकी वैल्यू ज़्यादा होगी, इन दोनों हाउस में अगर आप ध्यान से देखोगे, इसके देखो फेयर रेंट वगैरह 1 लाख है, 80,000 है शांति भवन का, और गणेश भवन का 40,000 और 44,000। सीधी बात है ना, आप ही बताओ आप क्या करते, जिसकी वैल्यू ज़्यादा है वो आप बताओ कि मैं उसमें खुद रहता हूँ, क्योंकि जो दूसरा वाला घर है वो जो आप लेट आउट कहला, कहलाएगा उससे आप क्या करोगे, उसमें आपको कम टैक्स देना पड़ेगा। समझ में आ रहा है? ये ध्यान से फिर से देखना, अगर किसी प्रकार किसी के पास एक से ज़्यादा घर हो तो उसके पास क्या रहता है, मतलब एक अभी पिछले वाले में हमने देखा था कि एक सेल्फ ऑक्यूपाइड था और दूसरा लेट आउट था, लेकिन इसमें दोनों भी सेल्फ ऑक्यूपाइड है, दोनों भी। इसलिए, इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक आपको मानना पड़ेगा कि मैंने लेट आउट किया है, ठीक है, दिखाना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो कौन सा घर दिखाएंगे, जिसकी वैल्यू कम रहेगी वो हमने लेट आउट किया ऐसे मान लेंगे, मतलब इसे deemed to be let out कहते हैं, मतलब मान लिया हमने कि लेट आउट किया, भाड़े पे दिया, ओके। तो किस तरह से ये प्रॉब्लम सॉल्व करना है ध्यान से देखना।
अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे पहले तो उसकी म्यूनसिपल वैल्यूएशन दोनों की एटी थाउजेंड फोर्टी थाउजेंड है, फेयर रेंट है one lakh forty four thousand. आपका एक यहाँ पे सवाल आता होगा कि सर ये तो भाड़े पे नहीं दिया है, let out नहीं किया, तो फिर भी ये रेंट कैसे? देखिए ना, यहाँ पे रेंट रिसीव है क्या, रेंट मिला है क्या? नहीं, ये खाली उस एरिया का रेंट उन्होंने यहाँ पे बताया, म्यूनसिपल वैल्यूएशन उसका बताया, बाकी कुछ नहीं। ओके, उसके बाद म्यूनसिपल टैक्सेस पे किया है टेन परसेंट यहाँ पे मेंशन किया है। उसके बाद देखो इंटरेस्ट ऑन बोरो कैपिटल, ये भी यहाँ पे मेंशन है, राइट। उसके बाद फेयर इंश्योरेंस है यहाँ पे, ग्राउंड रेंट है, लैंड रिवेन्यू है। हाँ, ये किसका भी हम यूज़ नहीं करते, आपको पता है, हमने पिछले वाले वीडियो में भी डिस्कस किया था। अभी आपको आपको पूछा क्या, देखो you are required to ascertain the which property should be treated as self occupied. इसमें से कौन सी आप ट्रीटेड करोगे सेल्फ ऑक्यूपाइड और determine the taxable income from assessment nineteen twenty, ठीक है। और यहाँ पे मेंशन किया है assuming both the loans were taken prior to first April nineteen ninety nine, मतलब दोनों भी लोन यहाँ पे अपने 1999 से पहले लिए थे, ये आप कंसीडर कर लो, मान लो, एज्यूम कर लो, ठीक है। तो देखते हैं हम क्या करेंगे। ठीक है, पहले तो मैंने अभी आपको बताया यहाँ पे कंपेयर कर देंगे, ठीक है। हमने कंपेयर कैसे किया, गणेश भवन और शांति भवन का लिया। गणेश भवन का यहाँ पे फेयर रेंट और म्यूनसिपल वैल्यूएशन लिख दिया 44 और 40, तो इसमें से ज़्यादा कौन सी वैल्यू है, ऑब्वियसली 44, तो यहाँ पे ग्रॉस एनुअल वैल्यू आपको यहाँ पे मिल रही है 44,000। सेम शांति भवन का हमने देखा तो यहाँ पे आपकी फेयर रेंट है वन लाख और म्यूनसिपल वैल्यूएशन एटी थाउजेंड, तो इसमें से which is higher, so one lakh, तो ये यहाँ पे आपको जी ए वी मिल गया। अभी मैंने आपको बताइए कहाँ से लाया, तो देखिए क्वेश्चन में यहाँ पे मेंशन किया सब फेयर रेंट उसकी और म्यूनसिपल वैल्यूएशन, यही हमने नीचे लिख दिया। ओके, उसके बाद मैंने आपसे पहले क्या, इनमें से जो भी कम रहेगा, देखो ना ये 44 कम है तो हम इसे deemed to be let out, मतलब मान लेंगे कि ये let out किया है, और दूसरा हम मान लेंगे कि सेल्फ ऑक्यूपाइड है, हम खुद रहते हैं ऐसे बताएंगे। ओके, समझ में आ रहा है कैसे कंपेयर किया और कैसे निकाला। जो कम है उसे deemed to be let out और दूसरे को सेल्फ ऑक्यूपाइड कहेंगे। चलो अभी देखते हैं फर्स्ट प्रॉपर्टी हमारा गणेश भवन, जिसे हमने let out कहा है। सो जी ए वी आपको पता है म्यूनसिपल वैल्यूएशन फेयर रेंट से कंपेयर करके हमें G A V forty four thousand ले लेंगे, उसमें से ten percent municipal tax minus करेंगे। अभी टेन परसेंट क्यों, तो देखिए क्वेश्चन में यहाँ पे सीधा सीधा मेंशन किया है उन्होंने यहाँ पे कि municipal taxes paid ten percent, right. Shanti Bhawan और गणेश भवन दोनों की भी टेन परसेंट है। सो अभी फिलहाल हम गणेश भवन का निकाले let out, let out वाला, तो उस पर मतलब यहाँ पे देखिए, ये याद रखना, हम क्या करते हैं, जो म्यूनसिपल टैक्सेस है वो म्यूनसिपल वैल्यू के हिसाब से निकालते हैं। तो म्यूनसिपल वैल्यूएशन है फोर्टी थाउजेंड, तो उस पर टेन परसेंट निकालेंगे तो यहाँ पे फोर थाउजेंड आ जाएगा। तो forty four thousand minus four thousand, तो आपको N A V, net annual value यहाँ पे फोर्टी थाउजेंड मिल जाएगा, राइट। अभी आपको पता है डिडक्शन कौन से लेते हैं, ये यहाँ पे बहुत सारे डिडक्शन ऑलरेडी गिवन है। देखो यहाँ पे मतलब इंश्योरेंस, ग्राउंड रेंट वगैरह ये कोई भी नहीं लेते हम। गवर्नमेंट क्या बोलते हैं, सीधा सीधा आपको एक ही डिडक्शन मिलेगा, वो पहला है कि थर्टी परसेंट का, राइट। तो एन ए बी पे आप थर्टी परसेंट निकालोगे फोर्टी थाउजेंड पे, तो आपको यहाँ पे ट्वेल्व थाउजेंड मिल जाएगा। ये आपका स्टैंडर्ड डिडक्शन, ओके। उसके बाद इंटरेस्ट ऑन बोरो फंड का भी यहाँ पे हमें डिडक्शन मिलता है, तो वो कितना है देखते हैं हम। यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे अगर ध्यान से देखोगे आप तो यहाँ पे गणेश भवन का देखो इंटरेस्ट कितना है, two lakh sixty thousand, okay. तो यहाँ पे मेंशन किया कि प्रियोर, प्रियोर टू मतलब क्या, one first April nineteen ninety nine के बाद का लोन है, सो ऑब्वियसली उसका लिमिट ज़्यादा है, टू लैख थर्टी थाउजेंड तक है। तो टू लैख सिक्सटीन थाउजेंड का यहाँ पे इंटरेस्ट उसने पे किया है, तो उसकी छूट जरूर उसे मिलेगी। तो ये आप यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इंटरेस्ट ऑन बोरो फंड हमने लिया टू लैख सिक्सटी थाउजेंड। आपको पता नहीं यहाँ पे दो हमें डिडक्शन मिलते हैं, एक मतलब स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलता है और दूसरा मिलता है वो इंटरेस्ट ऑन बोरो फंड। उस हाउस के लिए आपने अगर लोन लिया था तो उस पर जो इंटरेस्ट आप पे करोगे उसका, तो ये दोनों भी अमाउंट ये गिवन थी, ये हमने निकाली, ओके। तो two lakh twenty eight thousand यहाँ पे आपको क्या मिल रहा है यहाँ पे डिडक्शन। तो यहाँ पे देखिए आप फोर्टी थाउजेंड का आपका इनकम हो रहा है और आपको इतना इतना डिडक्शन मिल रहा है, तो यहाँ पे forty thousand minus two lakh twenty eight thousand is equal to one lakh eighty eight thousand, ये माइनस में आएगा। अगर माइनस में आता है तो इसे हम क्या कहेंगे, इनकम या हम लॉस कह सकते हैं यहाँ पे, loss from deemed to be let out house property. समझ में आ रहा है कैसे निकाला, ठीक है। देखिए फिर से एक बार, ये हमने म्यूनसिपल और फेयर में से कंपेयर किया, पीछे बस हायर फोर्टी फोर ले लिया, उसमें म्यूनसिपल टैक्सेस हमने माइनस किए, टेन परसेंट ऊपर क्वेश्चन में देखो गिवन है, म्यूनसिपल वैल्यूएशन पे ही निकालते हैं वो टैक्सेस, परसेंटेज अगर गिवन हो तो वो माइनस किया, फोर्टी थाउजेंड हमें एन ए बी मिल गई, उस पर थर्टी परसेंट हमारा स्टैंडर्ड डिडक्शन रहता है वो निकाला, ट्वेल्व थाउजेंड आया। उसके बाद जो इंटरेस्ट था लोन का वो हमने ले लिया डिडक्शन में, so twelve lakh twenty eight thousand minus किया फोर्टी थाउजेंड से, तो हमें one lakh eighty eight thousand यहाँ पे इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी मिल गया। मतलब ये माइनस में आए तो लॉस, ओके। अभी दूसरा हाउस शांति भवन, अभी शांति भवन को तो हमने कहा है कि वो सेल्फ ऑक्यूपाइड है, तो यहाँ पे इनकम तो नील आएगा, क्योंकि सेल्फ ऑक्यूपाइड मतलब आपने let out तो किया नहीं, कौन सा इनकम नहीं आ रहा है, तो खाली यहाँ पे आपको डिडक्शन मिलेगा, राइट। तो डिडक्शन कौन सा मिलता है आपको पता है, डिडक्शन कौन सा मिलता है यहाँ पे कि इंटरेस्ट ऑन बोरो फंड का, राइट। तो इंटरेस्ट कितना है देखो शांति भवन का, अगर आप यहाँ पे देखोगे ध्यान से क्वेश्चन में, तो यहाँ पे देखो आप कितना इंटरेस्ट, टेन थाउजेंड का इंटरेस्ट है शांति भवन के लिए, सेल्फ ऑक्यूपाइड अगर हो तो, राइट। तो देखिए आप यहाँ पे हमने क्या किया, यहाँ पे देखिए इंटरेस्ट कितना है, टेन थाउजेंड ले लिया। अभी थर्टी थाउजेंड का लिमिट है, क्योंकि अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड हाउस हो हमारा तब ये लिमिट रहता है थर्टी थाउजेंड और टू लैख सिक्सटी या थर्टी है, देखिए क्या, ठीक है। इसलिए यहाँ पे हमें ये टेन थाउजेंड का डिडक्शन खाली मिलेगा, ये माइनस में आएगा, राइट। तो one lakh eighty eight thousand हमारा पहला लॉस और ये सेकेंड वाला लॉस हुआ हमें, तो टोटल हमारा लॉस कितना हुआ हाउस प्रॉपर्टी से one lakh ninety eight thousand. इस तरह से आपको सॉल्व करना है, ठीक है। और एक फिर से एक बार बताता हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा मुझे लगता है मैं बताने के लिए भूल गया यहाँ पे। ये देखिए यहाँ पे ना जो टू लैख सिक्सटीन थाउजेंड है ना, ये डिडक्शन, ये मैं आपको भूल गया कि ये अगर let out होता, मतलब अगर अपने प्रॉपर्टी let out किए ना तो उसकी कोई लिमिट नहीं है, यहाँ पे लिमिट नहीं है कोई। मतलब यहाँ पे अगर फाइव लाख होता तो भी आप यहाँ पे ले लेते हुए पूरा, मतलब अगर आपने प्रॉपर्टी क्या किए let out किए तो आपको जितना भी आप इंटरेस्ट उसके लिए पे कर रहे हो लोन के लिए, तो उसकी सभी की छूट मिलती है। यहाँ पे लिमिट नहीं है। लिमिट खाली किसके लिए है, ये जो सेल्फ ऑक्यूपाइड रहता है ना, इसके लिए लिमिट है, ठीक है। यहाँ पे बराबर उन्होंने मेंशन किया है कि प्रियोर टू, मतलब पहले का लोन है नाइनटीन नाइन्टी नाइन से, सो यहाँ पे आपको रिडक्शन थर्टी थाउजेंड तक मिलेगा, लेकिन यहाँ पे इंटरेस्ट तो ओनली टेन थाउजेंड है, तो वही हमने टेन थाउजेंड लिया। मैक्सिमम यहाँ पे लिमिट है थर्टी थाउजेंड, ओके। तो समझ में आ रहा है ना आपको, ये one lakh eighty eight thousand हमारा पहले के प्रॉपर्टी का लॉस और ये ten thousand total one lakh ninety eight thousand हमारा लॉस हुआ, ठीक है। ये अच्छी तरह से सॉल्व कर लो। अगर फिर भी कोई डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, नहीं तो हमारे पर्सनल व्हाट्सअप ग्रुप पे पूछ सकते हो। Thank you.